हाय गाइस, हर हर महादेव, जय महाकाली। बस आज मैं लेके आई हूँ आलू मेथी का बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी। बहुत लोगों के होते हैं कि जब हम लोग आलू मेथी बनाते हैं तो हमारी जो सब्ज़ी है वो कड़वी हो जाती है। तो मैं आपको साथ आज ऐसा ट्रिक शेयर कर रही हूँ जिससे कि आपकी मेथी की जो सब्ज़ी है वो कभी भी कड़वी नहीं होगी। तो बेसिकली हम लोगों को मेथी ले लेना है, मेथी का जो पत्ता है वो उसके डंठल नहीं लेने हैं, सिर्फ पत्तों को यूज़ करना है। और देखिए मैंने सारे पत्तों को अच्छी तरह से यूज़ कर लिया है और डंठल को मैंने हटा दिया है क्योंकि डंठल के वजह से ही कड़वाहट आती है। अब इसको हम लोग बारीक कट करेंगे। अच्छा, कट करने से पहले आप एक बात का ज़रूर से ध्यान रखिए कि मेथी को कट करने से पहले धोना है, उसको कट करने के बाद में बिल्कुल भी नहीं धोना है। अब हम लोग करेंगे एक कढ़ाई में तेल को अच्छी तरह अच्छी तरह से गर्म करेंगे। मतलब जैसे कि तेल ना जब धुआँ छोड़ छोड़ने लग जाए तब भी हम लोग इसमें कुक करेंगे। इससे क्या होता है कि जो मेथी की कड़वाहट होती है ना वो चली जाती है, जो सरसों तेल का भी जो एक कड़क होता है वो चला जाता है। और यहाँ पे देखिए दो सूखी लाल मिर्च पहले डाल लेंगे, उसके बाद में हम लोग यहाँ पे कटिंग प्याज को डाल देंगे। अच्छी तरह से इसको भून लेंगे, बहुत अच्छे से इसको भून लेना है ताकि क्या है कि प्याज जो है अपना थोड़ा सा मॉइस्चर को छोड़ दे। तो प्याज भूनते हुए आप हमें ज़रूर बताइए कि आप हमारा वीडियो कहाँ से देख रहे हैं, ताकि हम आपको ढेर सारा thanks बोल सकें। पिछले वीडियो का thanks जाता है खाना खजाना को, जो कि झारखंड से हैं। और फिर यहाँ पे देखिए आप टमाटर को ऐड कर दीजिए। टमाटर आप देसी वाले लीजिएगा, जो कि पूरा जो लाल टमाटर होता है वो कोशिश कीजिए अवॉइड करने के लिए। जो इस तरह का हल्का हरा होता है वो टमाटर आप लीजिएगा तो बहुत टेस्टी बनता है इससे। और देखिए मैंने आलू को कट करके पानी में डाल दिया और पानी में मैंने थोड़ा नमक डाल दिया है। अब यहाँ पे लेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट, आप अपने स्वाद के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे मिर्च नहीं मिलाया है, हरी मिर्च, तो आप यहाँ पे हरी मिर्च का भी ऐड कर सकते हैं, बट मैंने लहसुन और अदरक का ही पेस्ट लिया है और इसको अच्छी तरह से भून लेंगे। आलू को कट करके नमक के पानी में डालने से क्या होता है कि नमक आलू जो है हमारा सॉफ्ट होता है और जल्दी बनता है। तो फिर देखिए मसालों के साथ में हम यहाँ पे कटिंग आलू को ऐड कर देंगे। देखिए आलू जब भी आप मेथी पे डालो ना तो फिर आप बहुत छोटा छोटा आलू नहीं करिएगा, दो फाँका में रखिएगा आलू, जैसे जितने बड़े बड़े पीस मैंने रखे हैं वैसे ही रखिएगा। तो ये बहुत ही स्वादिष्ट बनता है, बहुत ही अच्छा लगता है खाने में और बहुत ही लाजवाब बनता है। हमारे ट्रिक से इस बनाइएगा इसको तो बिल्कुल भी कड़वाहट नहीं आएगा और बहुत ही अच्छे से बन जाएगा। और देखिए यहाँ पे स्वाद के अनुसार हमने नमक को ऐड किया है। नमक आपको जो भी ऐड करना है यहीं पे ऐड करना है, बाद में आप नमक को ऐड नहीं कीजिएगा। इसलिए आप अपना मेथी का जो साग है वो और आलू का मतलब दोनों को माप करके ही नमक ऐड कर लीजिएगा, ताकि हम लोग को आगे नमक ऐड करने का ज़रूरत नहीं पड़े। बेसिकली हम लोगों को क्या चाहिए कि मेथी अपना जो पानी है वो सब्जियों में ना छोड़े, तो इसलिए हम लोग उसको बहुत ही कम कुक करेंगे। तो नमक हम लोग को यहीं पे ऐड करना है। फिर यहाँ पे देखिए हल्दी ऐड कर दीजिए, धनिया का पाउडर ऐड कर दीजिए, जो भी आपके पास में आपके जो स्पाइसेस जो आपके पसंद के हैं वो यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। लेकिन इसमें काली मिर्च नहीं ऐड होती है, तो आप काली मिर्च को ऐड नहीं कीजिएगा। जीरा पाउडर ऐड कर सकते हैं, धनिया पाउडर ऐड कर सकते हैं, जो सब्ज़ी मसाला होता है वो भी ऐड कर सकते हैं। काली मिर्च को यहाँ पे पूरी तरह से अवॉइड कर देना है।
और फिर देखिए जब हमारा हल्दी भी अच्छी तरह से मिक्स हो चुका था तो जैसे कि मैंने बताया कि मैं यहाँ पे फिर धनिया का पाउडर को यहाँ पे मिक्स कर रही थी। और उसके बाद में फिर इसको थोड़ा देर के लिए अच्छी तरह से भून लेंगे। अगर आपको यहाँ पे लग रहा होगा, अब यहाँ पे क्या करेंगे हम लोग की आँच को बहुत ही मीडियम कर देंगे, मतलब मीडियम टू लो ही पे भुनना है, क्योंकि आलू हमारा पहले से पका हुआ नहीं है। तो आलू को पहले हम लोग को पानी वगैरह जो भी डाल के पकाना है पका लेना है, क्योंकि मैं फिर रिपीट कर रही हूँ कि मेथी को हम लोग को बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, ताकि आप क्या करेंगे अगर ज़्यादा मेथी पकाएंगे तो वो अपना पूरा पानी रिलीज़ करेगा तो फिर वो कड़वाहट आ जाएगी। तो यहाँ पे पानी वगैरह यहीं पे आप डालने के बाद में आलू को बहुत अच्छे से यहीं पे कुक कर लीजिए। जब आलू लगभग हमारा 95% कुक हो जाएगा तो फिर हम लोग मेथी का जो साग है उसमें उसको यहाँ पे करेंगे। तो आलू को पकाने के लिए इसको आप ढककर 5 से 10 मिनट के लिए पका लीजिए। देखिए अब आलू को जब मैंने ढकने के बाद में देखिए कलर, टेक्सचर, ग्रेवी सब कुछ एकदम बेटर हो गया था पहले से, और आलू भी हमारा ऑलमोस्ट पक चुका था। तो इस सब्ज़ी को बनाने के लिए कम से कम आपको 15 से 20 मिनट का समय लगता है। और इस तरह से देखिए मैंने देख लिया है कि आलू हमारा यहाँ पे पक चुका था। तो इस स्टेज पे आके हम लोग यहाँ पे मेथी का जो साग है इसको यहाँ पे ऐड कर देंगे। और भूल से भी यहाँ पे आप पानी बिल्कुल भी ऐड नहीं कीजिएगा, ना ही यहाँ पर अब आप जो सब्जी है उसको ढकिएगा। देखिए ढकने से भी मॉइस्चर जो है वो छोड़ देता है, सब्जियाँ अपनी पानी छोड़ देती है। तो यहाँ पे आपको ना ही तो ना तो ढकना है और ना ही आपको पानी को डालना है। अगर आप चाहते हैं कि आपकी जो ग्रेवी है वो इतनी थिक ना हो तो आप पहले ही पानी डाल के आलू में पका लीजिए, लेकिन मेथी का साग डालने के बाद में पानी नहीं डालिएगा। अगर आप इसमें पानी डालेंगे तो फिर क्या होगा कि वही कड़वाहट फिर से बनी रहेगी। और इसको बस पलटा चलाते रहना है और इसको अच्छी तरह से हम लोगों को भून लेना है। तो अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप एक सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करें कि अगर आपने हमारी रेसिपी को ट्राई किया है, आपको कैसा लगा, आपका एक्सपीरियंस कैसा लगा, उसमें क्या गड़बड़ हुआ है तो आप हमें ज़रूर बताइएगा। तो बस देखिए इसको चलाते हुए हमारा 5 मिनट में हमारा जो ये मेथी था वो अच्छी तरह से सॉफ्ट हो चुका था और यहाँ पे ये अब हमारा लगभग रेडी हो चुका है, क्योंकि आलू तो हमारा ऑलरेडी पका हुआ था और मेथी भी जो है आराम से ये हमारा यहाँ पे बन रहा है। अब इस स्टेज पे आके देखिए आप आलू जो है और मेथी जो है एक दूसरे से बहुत परस्पर मिल गया है। और मैं आपको इसको सामने से क्लोज़ करके दिखाती हूँ कि ये कितना कितना शानदार लुक लग रहा है। और मैं आपको सच बताती हूँ, ये खाने में भी बहुत ही बहुत ही स्वादिष्ट था। और इसको बस क्या करेंगे, अब यहाँ पे हम लोग थोड़ा धनिया पत्ता यहाँ पे छिड़क देंगे। और धनिया पत्ता छिड़कने के बाद में अब हम लोग को इसमें कुछ भी नहीं करना है, इसको अब यहाँ पे बंद कर देना है। और फिर धनिया पत्ता को अच्छी तरह से मिला लीजिए। अगर आपके पास में धनिया का पत्ता नहीं है तो आप इसको स्किप भी कर सकते हो। तो बस ऐसे।
आलू मेथी की स्वादिष्ट सब्ज़ी हमारी तैयार है। अब यहाँ पे क्या करेंगे, हम लोग चलेंगे सर्विंग पॉइंट पे। अब इसको आप रोटी, पराठा, नान किसी के साथ में सर्व कीजिए, बहुत ही टेस्टी होता है खाने में और कड़वाहट बिल्कुल भी नहीं होता। मेरे तरीके से बनाइएगा तो कड़वाहट बिल्कुल भी नहीं मिलेगा। तो चलिए मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट किसी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, thank you. अगर आपने लाइक कमेंट शेयर नहीं किया है, सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ एक लाइक कमेंट शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। और अगर कोई सजेशन मेरे वीडियो से रिलेटेड हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। मैं सभी के कमेंट पढ़ती हूँ और मैं कोशिश करती हूँ कि सभी के सजेशन पे अपना काम कर सकूँ। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।